तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको UP Police Constable kaise bane इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों अगर आपका भी सपना है कि आगे चल के आप एक police constable बने, आप UP Police Constable बनना चाहते हैं, तो आपके लिए सबसे पहले हम आपको एक खुशखबरी दे देना चाहते हैं कि UP Police Constable में न्यू वैकेंसी आपकी आने वाली है। ये वैकेंसी की हम बात करें नंबर ऑफ पोस्ट की, तो पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन पोस्ट इसमें टोटल आने वाले हैं। जी हाँ, पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन पोस्ट आपके इसमें वैकेंसी में निकाली जाने वाली है। और जो ये वैकेंसी की प्रक्रिया है वो आपको लगभग अप्रैल के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगी। तो ऐसे में आप में से बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो आगे चल के UP Police Constable बनना चाहते होंगे। दोस्तों अगर आप भी UP Police Constable बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि UP Police Constable कैसे बनती हैं और उसका सिलेबस कैसा होता है। जैसे कि किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम को क्लियर करने से पहले सबसे पहले आपको उसके सिलेबस के बारे में पूरा पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में न सिर्फ आपको UP Police Constable के सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं, इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि UP Police Constable कैसे बनते हैं, इसके लिए आपकी हाइट कितना होना चाहिए, रनिंग कैसे कराई जाती है, सेलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, कितनी सैलरी मिलती है, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि करियर से रिलेटेड यहाँ पे वीडियो हम आपको लाते रहते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक police constable बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशंस यानी कि योग्यता क्या होनी चाहिए, आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। दोस्तों एक police constable बनने के लिए सबसे पहले आपका टेंथ या फिर ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ आपका किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है। कई सारे स्टूडेंट सवाल रहता है कि साइंस से, कॉमर्स से, आर्ट से, अगर आप किसी भी स्ट्रीम से पास कर लिया है ट्वेल्थ, इसके बाद आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए जो आपकी उम्र होनी चाहिए, यदि आप मेल कैंडिडेट है तो जो आपकी उम्र होनी चाहिए वो अठारह से सत्ताईस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। ओबीसी और S T S C candidate के लिए यहाँ पे उम्र में आपको कुछ छूट भी आपको दिया जाता है। बात करेंगे फिजिकल रिक्वायरमेंट। फिजिकल में सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपकी हाइट। अगर आपकी हाइट की बात करें, यदि आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट जो होनी चाहिए वो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। फीमेल के लिए बात करें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर फीमेल के लिए यहाँ पे हाइट मांगा जाता है। दोस्तों S T S C candidate रहते हैं या फिर ओबीसी रहते हैं तो कुछ हाइट में आपको छूट भी यहाँ पे दिया जाता है। दूसरे नंबर पर आता है आपका चेस्ट। यदि आप मेल कैंडिडेट हैं तो जो आपका चेस्ट होना चाहिए वो सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके साथ साथ फीमेल में इसमें कोई भी चेस्ट नहीं मांगा जाता है। फीमेल में यहाँ पे वेट मांगा जाता है। आपका जो, यदि आप फीमेल कैंडिडेट हैं, जो आपका वेट होना चाहिए वो मिनिमम चालीस किलो होना चाहिए। चालीस किलो से ऊपर का आपका वेट होना चाहिए, अदरवाइज़ आप UP Police Constable के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं जो बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं इसमें रनिंग कितनी कराई जाएगी। दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपको फोर पॉइंट एट किलोमीटर रनिंग करने के लिए पच्चीस मिनट का यहाँ पे समय दिया जाएगा। दूसरा है कि यदि आप मेल फीमेल हैं तो आपकी जो रनिंग कराई जाएगी वो टू पॉइंट फोर किलोमीटर रनिंग करने के लिए चौदह मिनट का यहाँ पे समय दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आपका रनिंग कराया जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि सबसे पहले हमारा रिटन एग्जाम कराया जाएगा या फिर फिजिकल कराया जाएगा, क्या क्या कराया जाएगा। दोस्तों हम बात करें जैसे आप UP Police Constable की जब वैकेंसी आएगी आवेदन करेंगे तो सबसे पहले आपका इसमें रिटन एग्जाम कराया जाएगा। इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा जिसमें आपकी हाइट वगैरह चेक की जाएगी, आपकी रनिंग वहाँ पे कराया जाएगा। इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा पूरी तरह से। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जिसमें आपकी टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, जो भी जो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे सबमिट करना होगा। इसके बाद आपको ट्रेनिंग पे भेज दिया जाएगा। इसके बाद आप police constable बन जाएंगे। तो ये पूरा प्रोसेस होने वाला है, सेलेक्शन प्रोसेस। अब बात करेंगे इसके सिलेबस के बारे में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है किसी भी गवर्नमेंट जॉब को क्लियर करने के लिए। सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है कि आपको उसके सिलेबस के बारे में पता पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम आपको काफ़ी टफ होता है आजकल। तो आप बात कर लेते हैं कि इसके सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस की बात करें तो इसमें आपका एक पेपर कराया जाएगा जिसमें आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों, जिसमें आपको तीन सौ मार्क यहाँ पे निर्धारित हो गए, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको दो मार्क यहाँ पे दिया जाएगा। इस पेपर की बात करें तो पेपर को हल करने के लिए दो घंटे का आपको समय भी दिया जाएगा। आप बात कर लेते हैं कि कौन से सब्जेक्ट से आपको कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा। दोस्तों सबसे पहला सब्जेक्ट होगा आपका साइंस, जनरल साइंस का, जिससे अड़तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए छिहत्तर मार्क आपका निर्धारित होगा। इसके बाद दूसरा सब्जेक्ट होगा जनरल हिंदी का, जिससे सैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके लिए भी आपको चौहत्तर मार्क निर्धारित होगा। तीसरा सब्जेक्ट होगा numerical and mental ability test, इससे आपके अड़तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको छिहत्तर मार्क यहाँ पे निर्धारित होगा। और आखिरी में जो होगा आपका मेंटल एप्टीट्यूड टेस्ट और इंटेलिजेंस क्वांटिटी टेस्ट, इसके बाद या फिर रीजनिंग, इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो आपका आखिरी सब्जेक्ट होगा। इससे भी आपको सैंतीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपको चौहत्तर मार्क यहाँ पे निर्धारित होगा। तो इस प्रकार से आपका सिलेबस होने वाला है, इन सब्जेक्टों से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों आप सिलेबस आप ऑफलाइन भी जाके या फिर ऑनलाइन जाके आप इंटरनेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर वैकेंसी आने पर आपको सिलेबस मिल जाएगा, या फिर हमने सिलेबस के बारे में आपको बता दिया है तो इसके अकॉर्डिंग आप बुक्स लेके या फिर कोई कोचिंग ज्वाइन करके आप इसकी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि UP Police Constable बनते कैसे हैं, ट्वेल्थ से लेके क्या क्या करना होता है हमें। दोस्तों टेंथ या फिर ट्वेल्थ पास करने के बाद UP Police Constable जब वैकेंसी आती है इसमें आवेदन करना होता है। इसके बाद सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा, इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, इसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा, इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा और इसके बाद आपको ट्रेनिंग पर भेज दिया जाएगा। तीन महीने या फिर छः महीने की ट्रेनिंग को पूरा करने के बाद आप UP Police Constable बन जाते हैं। तो इस प्रकार से आप UP Police Constable बनते हैं। आप बात कर लेते हैं कि यदि आप एक UP Police Constable बन जाते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। दोस्तों हम बात करें एक UP Police Constable की सैलरी की, तो जो इनकी स्टार्टिंग सैलरी रहती है, इन हैंड सैलरी की बात करें तो बेसिक सैलरी इनकी लगभग पच्चीस हज़ार रुपये होती है, यानी कि भत्ते वगैरह को ऐड कर ले तो इनकी स्टार्टिंग सैलरी की बात करें तो अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये मंथली की इनकी स्टार्टिंग सैलरी होती है। आगे जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ता है इनकी सैलरी बढ़ती रहती है। दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि police constable कैसे बनते हैं, UP Police Constable कैसे बनते हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशंस के साथ साथ हमने आपको height, chest, running, selection process, syllabus, salary सारी जानकारी इस वीडियो में आपको दे दी है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।